आज हम करने वाले हैं Burlington test 2 का पैसेज नंबर 3। तो इसके क्वेश्चन सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसमें क्या है कि हमें MCQs दिए हुए, इसके बाद Yes No Not Given वाला पोर्शन है और लास्ट में वो हमें समरी completion दिया हुआ है, वो भी है सिर्फ वन वर्ड ओनली। तो इस पैसेज के लिए मैं one by one answer find करने वाली अप्रोच से इस रीडिंग को करने वाला हूँ। आगे जाके हमें पता लग जाएगा कि ये पैसेज पैरेलल सॉल्व करने वाला था या फिर वन बाय वन सॉल्व करने वाला था। क्वेश्चन नंबर 1 क्या है कि इसमें पुर्नुलुलु नेशनल पार्क, इसकी कुछ बात की है तो सिर्फ इस पर फोकस करेंगे और आगे जाके देखते हैं कि वो वर्ड हमें कहाँ से मिलता है। तो देखिए, the Purnululu National Park occupies almost two lakh forty thousand hectares of Western Australia and is an stunning example of nature at its finest. The park has become internationally renowned in part due to large sandstone formation commonly known as Bungle Bungle Range. एक रेंज की बात की है। You would think that knowledge of formation like this would be widespread, yet the area has only recently been discovered and exposed to wider world. इतने पैराग्राफ में से हम देखते हैं कि इस MCQs के लिए हमें कौन सा आंसर मिलता है। तो पुर्नुलुलु नेशनल पार्क है तो उसके बारे में is well known outside Australia, has only recently been created. Created का कोई हमें इंफॉर्मेशन यहाँ पर से नहीं मिलता, ये रिसेंटली बीन डिस्कवर्ड, डिस्कवर्ड का है तो ये रॉन्ग आएगा। Contains part of Bungle Bungle range, definitely इसकी बात की है कि देखो इधर the park has become internationally renowned और सैंडस्टोन फॉर्मेशन की बात की थी और commonly known as Bungle Bungle range. ये जो एरिया है उसमें इस टाइप के रेंज है, सैंडस्टोन फॉर्मेशंस है, तो एक पॉसिबिलिटी है यहाँ पर सी की। Covers all of Western Australia, all of, पहले हमें क्या इंफॉर्मेशन दी गई है कि ये national park occupies almost, almost two lakh forty thousand hectares of Western Australia. तो ऑलमोस्ट और ऑल इसमें पूरा का पूरा डिफरेंस है, तो ये नहीं आएगा। Covers all of Western Australia नहीं।
हमें सिर्फ कुछ पोर्शन दिया गया है, तो ये दो MCQ में से कौन सा सही आएगा इसके लिए हमें थोड़ा डीप थिंकिंग करना पड़ेगा। और फिर से हम जाके देखें तो क्या है कि national park occupy hectare stunning example of nature in finest park has become internationally renowned. Definitely park has become internationally renowned, ये फेमस के बारे में बात आ गई। तो पहला क्या है कि is well known outside Australia, Australia के बाहर वेल नोन मीन्स के फेमस है डेफिनेटली। और अगर सी आएगा या नहीं आएगा इसमें क्यों कंफ्यूजन है, तो contains part of the Bungle Bungle range, ये जो रेंज है उसका कुछ पार्ट या उसका पार्ट इस नेशनल पार्क में है। In part due to large sandstone formations commonly known as Bungle Bungle range, तो ये रेंज है वो इसके अंदर है, पूर्णलुलु नेशनल पार्क के अंदर, इस टाइप का कुछ। बट सी में क्या है कि contains part of part of Bungle Bungle range, तो ये रेंज का पार्ट है वो पूर्णलुलु नेशनल पार्क के अंदर है। बट पैराग्राफ से क्या आइडिया लगता है कि ये पूरी की पूरी जो रेंज है वो इसके अंदर है, तो डेफिनेटली ये कंफ्यूजन वाली बात तो है। बट ध्यान से देखें तो पार्ट ऑफ मीन्स के इसका छोटा सा पार्ट नेशनल पार्क के अंदर होगा और आउटसाइड भी ये रेंज हो सकती है। बट इधर से हमें आइडिया लगता है कि ये पूरी की पूरी रेंज है वो पूर्णलुलु नेशनल पार्क के अंदर है, तो डेफिनेटली मैं जाऊंगा ए के साथ, is well known outside Australia. Next क्या है, according to the writer, writer के according the bangles were first recorded scientifically. हमें इस वर्ड पर फोकस करना है कि साइंटिफिकली रिकॉर्ड के बारे में क्या हमें मिलता है। जो ऑप्शन है वो हम बाद में देख लेंगे। पैराग्राफ में मिलता है कि अल्दो इंडिजिनियस कम्युनिटी की बात की है, have roamed the area for over 20,000 years and understand and respect the area. It wasn't until 1982 when aerial photography captured the formations that the beauty of Bangles was revealed to world. ये जो कम्युनिटी थी वो 20,000 साल तक वहाँ पर रोम्ड घूम रही थी सब बारह एज साइंटिस्ट। अब इधर से कुछ मिलने वाला है या फिर आगे होगा या पीछे होगा, देखते हैं। We were extremely excited about this new new found location and were keen to explore, उसे एक्सप्लोर करने के लिए उत्साहित थे, कीन।
Around 20 years later in 2003 the site was rightfully classified as World Heritage Site. Okay, तो ये इवेंट 2003 में हुई कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए उसे क्लासिफाइड किया गया। Mean meaning that we could protect and conserve the area. और जब इस तरीके से हेरिटेज साइट बन जाती है उसके बाद उसे उसका कंजर्वेशन करना रहता है। The main feature of bungals are magnificent dome shaped formation made from sandstone. Other sandstone formations have been found all over world and in other part of Australia, but bungals are truly remarkable. पूरा एक पैसेज हो गया और उसमें से देखते हैं कितने आंसर्स मिलते हैं। Recorded scientifically from the air, scientifically record उसका किस तरीके से हुआ, तो from air definitely aerial photography की इधर बात की है। इन इंडिजीनियस राइटिंग, राइटिंग की बात नहीं की है, इंडिजीनियस कम्युनिटी वहाँ पर रोम कर रही थी, तो ऐसी कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है, तो ये नॉट गिवन टाइप का है। सी यहाँ पर है इन 2003 रिकॉर्डेड साइंटिफिकली, नहीं 2003 में तो उसका क्लासिफिकेशन हुआ था एज वर्ल्ड हेरिटेज साइट, तो ये डेफिनेटली नो आएगा। और recorded scientifically over 20,000 years ago, definitely not, इतने ईयर पहले तो वो जो इंडिजीनियस कम्युनिटी थी वो रोम कर रही थी। तो सभी के सभी इजी है, कुछ ऐसा कंफ्यूजन नहीं कर रहे कि ये तीन क्यों नहीं आनी चाहिए। और फ्रॉम द एयर डेफिनेटली ये आएगा इधर, क्योंकि बहुत ही सिंपल तरीके से हमें आइडिया लगता है कि when aerial photography captured the formations, तो ये साइंटिफिक, और उसके बाद ये साइंटिफिक, तो एक साइंटिफिक तरीका ही हुआ कि उसको ढूंढे कैसे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है कि the writers say that bungals, तो राइटर इसके बारे में क्या कहते हैं, तो राइटर का क्या ओपिनियन है वो नेक्स्ट देखे। अभी यहाँ तक कुछ ऐसा बंगल्स का यहाँ पर देखो इधर मेंशन किया है, पर देखते हैं क्या स्पेसिफिक आइडिया लगता है या नहीं लगता है। The main feature of bungals are the magnificent dome shape formation made from sandstone. Other sandstone formations have been found all over the world and in other parts of Australia, but bungals are truly remarkable. देखते हैं कोई ऐसा मैच करे तो। Were created by indigenous shelters, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। Are complete mystery to scientist, ऐसा भी मेंशन नहीं है अभी तक। हैव यूनिक शेप, शेप का कुछ मेंशन है बट देखते were probably formed by river, कुछ भी मेंशन नहीं है, इसका मतलब हमें आगे जाके देखना पड़ेगा, हम स्पेक्यूलेट करके आंसर नहीं लिख सकते इसमें। The main reason why this particular sandstone formation are incredible is because, reason क्या है, they are the best example of behave shape natural structure anywhere in the world. Okay, the sheer example of them remain unsurpassed while their colors and ecological features are unrivaled. उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं है, उसका कोई राइवल ही नहीं है। What we are not completely certain about is how exactly they were formed. ये पता नहीं है हमें। वो about is how exactly they were formed. और क्वेश्चन क्या है कि राइटर से बंगल्स के बारे में क्या है, इसमें से शायद आंसर मिलना चाहिए। Although we estimate that they began forming around 350 million years ago and that they were part of a river bed. Okay, estimate कर रहे हैं, देखो राइटर है वो कुछ कहना चाहता है, तो although we estimate, we means के राइटर जो लिख रहा है, we estimate that, और उसके बाद they began forming around 350 million years ago that they were part of river bed. River bed का एक हिस्सा रहे होंगे, with layer that were created over a millennia. उसका जो लेयर है उस लंबे अरसे तक उसका क्रिएशन हुआ होगा। We know that they have been weathered and eroded by water as well as wind to create their impressive shapes, but their exact information remain a mystery. Writer speculate कर रहे, एस्टिमेशन दे रहे कि ऐसा कुछ हो सकता है, बट एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन के बारे में कि वो एग्जैक्ट फॉर्मेशन किस तरीके से हुआ वो अभी तक मिस्ट्री है। देखते हैं कौन सा MCQs इधर परफेक्ट होता है। Writer से that bungals were created by indigenous shelters, नहीं। Are a complete mystery to scientist, mystery है बट साइंटिस्ट के लिए मिस्ट्री है, ऐसी स्पेसिफिक कुछ बात नहीं की है। Have unique shape, yes definitely unique shape है।
बट नेक्स्ट देखते हैं कि कुछ कंफ्यूजन होता है इस दोनों के बीच। Were probably formed by a river, तो नहीं, were probably formed by a river. आगे देखते हैं कि प्रोबेबली का जो सिनोनम था वो एस्टिमेट इधर है, estimate that they been forming, और इधर है कि that they were part of river, ऐसा, ऐसा एस्टिमेशन किया है। अल्दो वी, वी मीन्स के राइटर, राइटर की तरफ से ऐसा एस्टिमेशन, तो were probably formed by river, तो ये आएगा और ये सब कैंसल। थर्टी क्या है कि visitors to Purnululu national park, visitors के बारे में कुछ बात होगी तो वो सारा पोर्शन है वो हम डिटेल में देखते हैं कि इधर क्या है कि the structures are an extremely important scientific discovery as they highlight the process of their formation even though we have yet fully understand it. In fact, we have only recently discovered the effect of domes formation of sandstorm. What we can see is evidence of the effect of ecology, biology, erosion and climate have on sandstorm, and this is something we will be investigating for many years to come. The bungals are unique in their range of diversity, so there is a vast amount of research to be completed. Okay, तो ये इतना हो गया, पर इसमें से विजिटर्स के बारे में कुछ अभी तक नहीं मिला। Yes No Not Given में देखते हैं कि उसमें से कुछ मिलता है कि नहीं मिलता है, क्योंकि ये पूरा का पूरा पैराग्राफ कंप्लीटली ब्लैंक गया है। The indigenous people around the park understand the area well, तो ये वाला आंसर हमें इधर से मिल गया था। देखो, although indigenous community have roamed the area for over 20,000 years and understand and respect the area. Okay, completely understand का वर्ड दिया गया है, इधर आएगा यस। उसके बाद है कि it is unclear how the bungals have eroded over the years. Bungals जो है वो इरोडेड किस तरीके से हुए इतने सालों में, और उसके शेप के बारे में इस पैराग्राफ में इंफॉर्मेशन थी, और वो क्या थे कि They were part of riverbed layers were created over millennium. We know that they have been weathered and eroded by water as well as wind to create their impressive shape. इधर हमें दिया गया है कि वाटर एंड वाइंड से वो इरोड हुए थे और इधर ये कह रहे हैं कि अनक्लियर, अभी तक क्लियर नहीं है, तो इसमें आएगा नो, हमें इंफॉर्मेशन दी गई है, अनक्लियर नहीं है। Further research will be undertaken by Australian scientist. तो ये पूरा का पूरा पैराग्राफ ऐसे ही अनक्लियर जाएगा, उसमें से कुछ इंफॉर्मेशन नहीं मिली अब तक। और आगे हम फोकस करेंगे ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट और विजिटर्स के ऊपर। जब ये दोनों के ऊपर कुछ बात होगी तब हम ज़्यादा फोकस करेंगे। The colours of structure structures are outstanding. The striking orange and black pigment have become characteristically part of Bengal's charm. When the iron in the sandstone oxidizes, it creates the stunning orange color that can be seen in what is called rusting process. This part of the rocks is liable on drying out more quickly because it has less clay content, which means that bacteria which protect oxidation cannot grow properly. It con it contrast. अभी तक कुछ भी बात नहीं हो रही है, तो मे बी ये हो सकता है कलर ऑफ बेंगल्स के बारे में। फिर से एक twist. The colour of Bengal's rock are stunning to look definitely due to the, उसके पीछे का रीजन क्या है, due to due to the dash of iron. Iron का, का ऐसा कुछ क्या हुआ था, of iron in unprotected layer of rocks. Iron का कुछ ऐसा हुआ कि unprotected layer of rocks, the sandstone turn beautiful shade of orange in process, in a process commonly known as orange colour में कन्वर्जन हुआ। तो देखते हैं इधर से क्या आइडिया मिलता है। The striking orange and black pigment have become characteristically part of Bengal's charm when the iron, iron की बात हुई है, is iron in the sandstone oxidize. Okay, oxidation, oxidize, it creates the stunning orange color that can be seen in which is called the rusting process. Okay, तो इसमें आएगा रस्टिंग। रीजन अभी तक क्लियर नहीं है, ये हमें मिस हो गया कि due to the dash of iron unprotected layer of rock. तो क्या रीजन इसके आगे से ही मिलेगा। When the iron in the sandstone oxidizes it creates stunning orange colour that can be seen. देखो ऑक्सीडाइजेस एंड इधर हमारी रिक्वायरमेंट है ड्यू टू द, इधर ऑक्सीडेशन आ सकता है, ऑक्सीडेशन ऑफ आयरन। पूरा का पूरा डिटेल में समझना पड़ेगा तभी ये क्लियर होगा। द डैश फाउंड, कुछ ऐसा मिला है, in the darker layer is an indication that clay is present. Clay वहां पर प्रेजेंट है, वो हमें कहाँ से पता चलता है, हमें क्या ऐसा कुछ मिला जहाँ से हम कह सकते हैं कि वहाँ पर क्ले अवेलेबल है। एंड दिस रिजल्ट ऑल्सो, वहाँ से हमें क्या मिलता है, रिजल्ट क्या मिलता है, this results in bacteria creating protective layer. वहाँ से ये रिजल्ट होता है कि बैक्टीरिया क्रिएट कर रहे एक protective layer over the surface. तो अब देखें तो क्या मिलता है हमें। In contrast some of the layers are dark. Okay, तो डार्कनेस की बात हो गई। This areas contains more clay. Okay, clay की बात हो गई। विच रिटेन्स मॉइस्चर, मॉइस्चर की एक बात है। Meaning the bacteria can protect this layers from erosion and oxidation. तो ये मॉइस्चर ये वर्ड आएगा क्योंकि उसके बाद क्या है कि मीनिंग, उसका मीनिंग ये है कि the bacteria can protect this layer, उसकी वजह से, मॉइस्चर की वजह से बैक्टीरिया वहाँ पर है और can protect this layer from erosion and oxidation, और उसकी वजह से this area contains more clay which retains moisture. तो मॉइस्चर आएगा 39 में। दिस प्रोटेक्शन मीन्स, जो आगे बात की थी प्रोटेक्शन की, means that any iron present doesn't change colour, कि आयरन के प्रेजेंट होने से वो कलर चेंज नहीं होता है। विच इन टर्न प्रिवेंट्स, जो रोकता है, कुछ ऐसी चीज को रोकता है। Leaving the rock more solid than others, और उसके साथ कुछ कनेक्शन में तो देखते हैं क्या मिलता है आगे हमें कि in contrast some of the layers are dark, these are contains more clay which retains moisture, meaning, और उसी के साथ कनेक्शन में आंसर मांगा था तो meaning the bacteria, bacteria can protect these layers from erosion and oxidization. Okay, और इधर प्रिवेंट करने की बात है, प्रिवेंट, और उसका सिनोनिम से protect, bacteria can protect this layers from erosion. तो 40 में आएगा इरोजन। तो ये सब कुछ एकदम कनेक्शन में, बट हमें ध्यान से एक दूसरे को लिंक करना पड़ता है और एक एक सेंटेंस को डेप्थ में रीड करके उस क्वेश्चंस की डिमांड क्या है वो हमें प्रॉपर आइडिया लगाना पड़ेगा, तभी हम ऐसे समरी कंप्लीशन को अच्छे से कर सकते हैं। अभी हमारे कुछ क्वेश्चंस इधर बाकी रह गए, तो वो हम देखते हैं कि ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट के और विजिटर्स के बारे में आगे क्या दिया गया हमें। The since the creation of world heritage sites at the Bungals there has been a rise in number of visitors. Okay, visitors का आ गया तो ये डिटेल में देखते हैं। To the area and this need to be carefully managed. Okay, management of this park is shared between the Western Australian Department of Environment and on क्या है कि, और दूसरा क्या है कि conservation and the local, conservation and the local. Okay, किन दोनों के बीच में वो शेयर है मैनेजमेंट, तो Western Australia Department of Environment and conservation and the local. तो ये एक पूरा एक ऑर्गेनाइजेशन है और लोकल, ये दोनों के बीच में उसका जो मैनेजमेंट है वो शेयर्ड है। इंडिजीनियस पीपल, लोकल मीन्स के इंडिजीनियस पीपल जो है वो, it is estimated that the land is co-managed in this way so as to respect the culture and traditions, traditions of the people who know the area best. वहाँ के जो पीपल है वो know the area best. It would be travesty if control were taken away completely. Visitors to Purnululu National Park are fewer in number this day. ऐसे कुछ इंफॉर्मेशन नहीं मिली। Risk damage the local environment, find the bungals easy to get, ऐसी इंफॉर्मेशन अभी तक नहीं। Are only allowed to fly over the park, ऐसे भी कुछ इंफॉर्मेशन हमें नहीं मिली है। तो इधर से visitor, rising the number of visitors area and this need to be carefully managed. तो विजिटर्स के नंबर इंक्रीज हो रहे हैं और उसकी वजह से this need, need to be carefully managed. तो मैनेजमेंट की बात हुई तो ये एक हो सकता है कि risk damaging local environment, visitors increase हुए तो visitors to Purnululu National Park risk damaging the local environment, और कुछ कनेक्शन में नहीं बिठ रहा है।
नेक्स्ट लास्ट वाला MCQ हमारा क्या है कि the threat to the the ecology of bungals, क्या थ्रेट है, ऐसी भयजनक क्या स्थिति है बंगल्स के लिए, वो भी इकोलॉजिकली। और इधर तो ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट की बात है और रिसर्च की बात है। Although welcoming visitors to the area is to encourage, it is vital that the land is protected and shielded from any environmental impact from tourist. ये आंसर यहाँ से मिल गया, एनवायरमेंटल इम्पैक्ट वाला। तो यहाँ से एक रिस्क इंक्रीज हो रहा था वो हमें मिला, बट यहाँ कम्प्लीटली दिया गया है कि एनवायरमेंटल इम्पैक्ट फ्रॉम टूरिस्ट। तो ये आंसर हंड्रेड परसेंट यहाँ से कवर होगा हमारा। The bungals are in relatively remote location, okay, remote location and remain fairly inaccessible, easily वहाँ पर एक्सेसिबल नहीं जा सकते इस तरीके से, which means that many tourist take to the risk in helicopters to observe the formations instead of walking. Okay, कुछ वहाँ पर हेलीकॉप्टर्स से जाते हैं। This impact is probably the best way to see the bungals. Okay, वो एक अच्छा रास्ता है, best way. Travelling by air means less of an impact on the ground, so the fragile, जो आसानी से डैमेज हो सके उसका meaning fragile, sandstone structure and the land surrounding them are preserved. Okay, तो आगे इसमें एक था कि डैमेजिंग रिस्क के बारे में, find the bungals easy to get, तो ये कैंसिल आएगा। इजी टू गेट क्यों नहीं है, क्योंकि वो हमें ऑलरेडी ये पैराग्राफ में दिया है कि वो इजीली हम नहीं रीच कर सकते। Are only allow fly over, only allow to fly over the parks, only ऐसा नहीं है, उन्होंने सजेशन दिया है कि कुछ लोग प्रीफर करते हैं। और इधर इकोलॉजी के बारे में थ्रेट की क्या है कि is no longer a problem due to conservation, is now classified as critis as critical in sensitivity has not dropped to a lower level, only drivers from naturally occurring phenomena. अभी तक ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। ओके, तो आगे भी देखते हैं क्योंकि ऐसा अभी तक मेंशन नहीं है तो शायद Not Given हो सकता है। It is right that indigenous communities are involved in conservation. Okay, तो वो कम्युनिटी भी कंजर्वेशन में अवेलेबल है, it is right that. Okay, तो इसका मेंशन हमें पहले मिला था कि दो लोग इसको हैंडल कर रहे हैं मैनेजमेंट के बारे में। The management of park is shared between, तो एक ऑर्गेनाइजेशन एंड द लोकल, तो यस डेफिनेटली ये ट्रू आएगा, यस यस आएगा इसमें। कुछ अभी ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट की बात ही नहीं की गई, तो ये नॉट गिवन आ सकता है। लास्ट क्या है कि the risk of fire is the biggest threat, biggest, ये बिगेस्ट है to the national park. National park के लिए ये सबसे बड़ा थ्रेट है फायर का। तो नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या मिलता है कि the management of relatively low tourist number has so far been effective in keeping conservation level at stable rate. Okay, conservation की बात की है और रिसेंट कंजर्वेशन रिपोर्ट क्या कहता है, recorded that the threat level to the area remains low, but this this does not mean that management can be pleasant. Okay, तो इधर क्या बात की, थ्रेट की बात की थी, the threat to the ecology of Bungles, वो थ्रेट के बारे में इधर भी बात की है, पूरा रीड करते हैं। There may not have been any decline in the geological value of the site, but there are still threats that pose risk to the scientific and cultural heritage on offer at Bungles. Okay, अभी तक भी वहाँ पर थ्रेट है। Some of the threats to the land include fire and invasive species, कुछ स्पीसीज है, in addition to environmental impact from tourist. Okay, indeed in 2016 a fire ripped through a large area of Purnululu National Park, burning tens of thousands of hectares of land and leading to the temporary closed to park to tourist. Okay, the risk of fire is the biggest threat. ऐसा डायरेक्टली मेंशन नहीं किया कि वो बिगेस्ट थ्रेट है, वो एक थ्रेट है वो डेफिनेटली है, बट उसके अलावा भी कुछ और थ्रेट्स भी अवेलेबल है। तो जब भी बिगेस्ट इस तरीके का वर्ड आए तो हमें ध्यान से करना है, ध्यान से रीड करना है कि क्या प्रॉपर मेंशन है कि वो एक सबसे पहले नंबर वाला बिगेस्ट हाई लेवल थ्रेट है, वो एक इंक्लूडेड है कि some of the threats to the कुछ ऐसे, और उसमें से एक मेंशन किया है फायर वाला।
लैंड का जो एडिशनल एनवायरमेंटल इम्पैक्ट, टूरिस्ट वाला, फायर वाला, तो ये नॉट गिवन आएगा। और इसमें थ्रेट के बारे में क्या है कि is no longer problem due to conservation, नहीं ऐसी बात नहीं की है, अभी तक थ्रेट तो है उसमें। Is now classified as critical in severity, वो क्रिटिकल में क्या उस क्रिटिकल सिचुएशन में आ गया है, नहीं ऐसी बात नहीं मिल रही है proper. Has not dropped to lower level, अभी तक उसका लेवल जो थ्रेट है उसका लेवल कम नहीं हुआ है, तो ऐसा मेंशन था। Threat level to the area remains low. A recent conservation report recorded that the threat level to the area remains low, low है, but this does not mean the that management can be complacent. There may not have been any decline in geological value of site, but there are still threat. आ गया, but there are still threat that pose risk to scientific and cultural heritage. अभी तक वो रिस्क अवेलेबल है। Has not dropped to a lower level, अभी तक कम नहीं हुआ है। Only derives from naturally occurring phenomena, वो जो थ्रेट है वो सिर्फ और सिर्फ नेचुरल फिनोमिना है उससे ही है, यानी कि ये जो फायर और वो सब कुछ है नहीं, फायर तो है प्लस क्या है इन्वेजिव स्पीसीज, वो स्पीसीज भी है, उससे भी थ्रेट है, तो ये तो फॉल्स आ गया। तो मैं हर एक ऐसे MCQs है उसको ट्रू फॉल्स नॉट गिवन के तरीके से ही देखता हूँ और जो हंड्रेड परसेंट ट्रू है सिर्फ उसको ही टिक करता हूँ। मैं हर बार रीडिंग के पहले और टफ जो वर्ड होते हैं वो मैं अपलोड करता हूँ, तो आप वो वीडियोस भी देखिए और comment कीजिए और किस किस टाइप के IELTS की टिप्स आपको चाहिए।